आप लोगों ने भी ऐसी shaky footage से ज़रूर डील किया होगा अगर आप वीडियो एडिट करते हैं या वीडियो शूट करते हैं। तो प्रीमियर के अंदर एक बहुत ही अच्छा टूल है वीडियो को स्टेबलाइज़ करने के लिए, अपने शॉट्स को स्टेबलाइज़ करने के लिए, चाहे वो ट्राईपॉड पे हो या हैंडल्ड शॉट्स हों, एक पर्टिकुलर लिमिट तक आप उसको बड़े ही अच्छे तरीके से स्टेबलाइज़ कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। मेरी स्क्रीन पे जैसे आप ये फुटेज देख रहे हैं, ये एक स्लाइडर से शूट किया हुआ है हालांकि, लेकिन ट्राइपॉड वीडियो हेड नहीं था ट्राइपॉड का। तो आप देख सकते हैं कि इसमें थोड़ा सा, मैं फुल स्क्रीन आपको दिखाऊं अगर, सॉरी, तो इसके अंदर ये शेक है, आप आप महसूस कर सकते हैं थोड़ा सा शेक आ रहा है इसके अंदर। तो इसको स्टेबलाइज़ करने के लिए हमारे पास यहाँ पे हम आ, मैं पहले एडिटिंग स्पेस में चला जाता हूँ, आपको मैं स्टार्टिंग से बताता हूँ। आप अगर वर्क स्पेस में चले जाएँ तो यहाँ पे हमारे पास एक वर्क स्पेस है अफेक्ट्स। अफेक्ट्स के बारे में हम बाद में डिटेल में ज़रूर पढ़ेंगे, सारे तरह के अफेक्ट्स क्या क्या हैं इसमें। तो यहाँ पे हम सर्च करते हैं warp stabilizer, W A R P, और ये Warp Stabilizer आ गया। सिंपली आपने इसको ड्रैग करके यहाँ पे वीडियो के ऊपर ले आना है जिसको आपने स्टेबलाइज़ करना है, और जैसे ही आप इसको वीडियो के ऊपर लाते हैं तो ऑटोमेटिकली ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स के साथ में प्रीमियर इस वीडियो को स्टेबलाइज करना स्टार्ट कर देता है। अब स्टेबलाइजेशन में कितना टाइम लगेगा ये आपके सिस्टम की परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है, और साथ ही साथ कितना शेक है और वीडियो की लेंथ कितनी है उन चीज़ों पे डिपेंड करता है। तो ये हमारा छोटा सा शॉट था कुछ सेकंड्स का, तो प्रीमियर ने इसको स्टेबलाइज कर दिया है। और अगर मैं इसको फुल स्क्रीन अब प्ले प्लेबैक करूँ तो ये आप देखिए कितना ही स्मूथली प्ले हो रहा है, इसमें से सारा <laughs> शेक ख़त्म हो गया है। तो कुछ लिमिट तक हम ज़रूर शॉर्ट्स को स्टेबलाइज कर सकते हैं। It's looking so good. मैं अगर आपको ये Warp Stabilizer डिसेबल करके यहाँ से दिखाऊं तो ये आप देखिए, ये शेकी शॉट है, ठीक है। अब मैं इसको स्टेबलाइज इफेक्ट मैंने एनेबल कर दिया है। You see how stabilize this is. So इसके अंदर कुछ सेटिंग्स हैं वो हम देख लेते हैं। वैसे तो डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स बेस्ट आपकी काम करती हैं। Warp Stabilizer के अंदर आप जब क्लिप अपना सेलेक्ट करते हैं तो इसमें आपका यहाँ पे एक ऑप्शन है Smooth Motion या No Motion. Smooth Motion जो है आपकी जो नेचुरल कैमरा मूवमेंट है उसको वैसे ही बरकरार रहने देता, देता है, लेकिन वो आपका जो शेक्स आए हैं थोड़ा सा उसको रिमूव कर देता है। बट ये जो शेक्स रिमूव होते हैं ये this these are removed at a cost.
आपकी फुटेज हल्की सी जूम होती है डिपेंडिंग ऑन द शेक्स कितना है। अगर आपने फुल एच डी की आपकी टाइमलाइन है और आपने इसको फोर के पे शूट किया हो then there is no problem. अगर आपकी फुल एच डी की फुटेज है और फुल एच डी पे ही आप इसको टाइमलाइन आपकी है और फुल एच डी पे ही आपने शूट किया हुआ है तो आपका जूम होगा। There will be a slight loss of resolution, but again it depends कि आपका शेक कितना है। अगर शेक बहुत कम शेक है तो आप ये शायद नोटिस भी नहीं कर पाएंगे कि कितना रेजोल्यूशन लॉस हो रहा है। तो इसके अंदर subspace wrap, position, position scale, perspective कुछ है। सब स्पेस रैप जो है, वॉप, सब स्पेस वॉप जो है, ये this gives you the best result. Position सिर्फ एक ही पोजीशन को लेके स्टेबलाइज करता है। डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस हैं, पोजीशन, स्केल, रोटेशन। मैंने कभी दूसरी ऑप्शन नहीं यूज़ की है, always use sub space warp. Preserve scale भी मैंने नहीं किया है यूज़। जो आपका नेक्स्ट अगर हम इसको ये देखें, स्टेबलाइज ओनली, स्टेबलाइज ओनली से आपको अगर हम ये यूज़ करते हैं तो आपको पता चलेगा कि क्रॉपिंग कितनी हो रही है। आप ये स्क्रीन के साइड पे देखिएगा कि ये ब्लैक कुछ एजेस हैं हमारे, और अगर मैं इसको प्लेबैक करूं तो ये आप देखिएगा ये मूव कर रहा है। तो दिस शोज़ कि प्रीमियर कितना स्टेबलाइज कर रहा है। और इन एजेस को रिमूव करने के लिए यहाँ पे हम यूज़ करते हैं stabilize crop and auto scale. Stabilize भी कर रहा है, क्रॉप भी कर रहा है और स्केलिंग भी हो रही है। तो यहाँ पे मैं ये बात कर रहा था कि जो आपका रेजोल्यूशन लॉस होता है थोड़ा सा, तो अगर मैं इसको अब प्लेबैक करूँ आप देखेंगे ये इसमें कोई ब्लैक एजेस नज़र नहीं आ रहे हैं। और अगर मैं यूज़ करता हूँ स्टेबलाइज एंड क्रॉप, तो स्टेबलाइज एंड क्रॉप से क्या होगा, आपका ये ये ब्लैक कलर की लाइन पूरी वो आ गई, इसने स्टेबलाइज कर दिया है लेकिन इसने उसको क्रॉप नहीं किया है, उसकी जो ओरिजिनल रेजोल्यूशन थी वही रहने दी, लेकिन इसको थोड़ा सा साइड से क्रॉप करना पड़ा क्योंकि वो आ, हमारा शेक्स को रिमूव कर दिया, लेकिन वो ऐसे ऐसे जो आपका फ्रेम हिल रहा था वो चीज़ ख़त्म हो गई। तो इसका भी यूज़ नहीं होगा, बेस्ट जो है आपका यही चलेगा, stabilize crop auto scale. Stabilize synthesize edges में क्या है कि ये जो एजेस हमारे ब्लैक रह गए हैं ये प्रीमियर प्रीवियस और जो आप बाद का फ्रेम है उसका डेटा लेके ये रीबिल्ड करने की कोशिश करता है, बट मेरे को कभी इससे सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट नहीं मिला और मैं एडवाइस भी नहीं करूँगा आप यूज़ मत इसको यूज़ कीजिए। Always use stabilize crop and auto scale. और एडवांस के बीच में एक आपका डिटेल्ड एनालिसिस भी है, ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। और एक Rolling Shutter आपका इफेक्ट है। Rolling Shutter बेसिकली इस पर एक वीडियो अलग से करना पड़ेगा। जब हम हमारी डिजिटल कैमरा के अंदर हमारी जो फास्ट मूवमेंट्स होती हैं, जब पैन करते हैं तो आपने देखा होगा विंडोज़ या कुछ है वो थोड़ा सा स्लांट हो जाता है या इस तरीके से ऐसे इस डायरेक्शन में स्लांट हो जाता है। तो बेसिकली जो हमारा इसके अंदर आपका शटर है जब एक्सपोज होता है तो this moves from top to bottom, तो ये पूरा फ्रेम इकट्ठा नहीं एक्सपोज होता है, तो ये ऊपर से नीचे करता है। तो जब ये इसने मूव करना स्टार्ट किया ऊपर से नीचे, अगर one by forty eight of a second भी स्पीड है, ऊपर से नीचे मूव करना स्टार्ट किया तो उस टाइम पीरियड के अंदर हमारा कैमरा पैनिंग में थोड़ा सा आगे चला गया हुआ है, तो वो थोड़ा सा हमारे को ट्रेलिंग इफेक्ट नज़र आता है। इसलिए हमेशा जिसने फ्रेम पे शूट कर रहे हैं आप देखना, आप कोई अच्छा high quality movie camera use कर रहे हैं तो उसमें पैनिंग स्पीड बताई होती है कि अगर आप ये लेंस यूज़ कर रहे हैं और इतनी शटर स्पीड यूज़ कर रहे हैं तो इस स्पीड पे आप यहाँ से यहाँ तक इतने डिग्रीज पे पैन कर रहे हैं तो ये स्पीड आपकी होनी चाहिए जिसमें आपका Jello Effect कम से कम आए। तो Rolling Shutter या इसको Jello Effect भी कहते हैं, it's not yellow, it's jello, J से स्टार्ट होता है। तो ये आप इसको ऑन रहने दीजिए। अगर ज़्यादा आपका जेलो है तो एनहांस रिडक्शन आप कर सकते हैं। इसके अंदर आपका अलग से Rolling Shutter को रिड्यूस करने के लिए अलग से भी इफेक्ट है, वो बाद में हम देखेंगे। सो नेक्स्ट एक और मैं वीडियो ले लेता हूँ। जैसे ये एक वीडियो है मेरे पास बिहाइंड द सीन्स फिल्म का, और इस पर मैंने Warp Stabilizer लगाया हुआ था। ये मैं पहले उसके प्ले करता हूँ, आप देखिए full screen. This is without the warp stabilizer, और इसमें आप देखिएगा कि शेक कितना है। ये देखिए अभी कैमरा, ये देखिए आप पीछे विंडोज़ अगर आप देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कितना कैमरा हिल रहा है। This is not the actual shot, ये बिहाइंड द सीन्स का शॉट है। तो आप देख सकते हैं कि ये कितना कैमरा हिल रहा है हमारा इसमें। तो इसको करने के लिए मैं अगर इसमें दोबारा से आपका ये इफेक्ट ऑन कर देता हूँ तो इसमें आपने देखा ये इफेक्ट ऑन करने से शेक बहुत ज़्यादा था तो आपने कितना क्रॉप हो गया, लेफ्ट से भी कितना क्रॉप हो गया और राइट से भी कितना क्रॉप हो गया। तो इस तरह के शॉट्स के लिए शायद ये हमारा इफेक्ट ना यूज़ हो, बट फिर भी मैं आपको इस पर जो लगाया मैं आपको प्लेबैक करके दिखाता हूँ। देखिए रेजोल्यूशन कम हो गई है, सामने जो ब्लैक क्लॉथ्स में जो आपका क्लोथ्स में कपड़ा है, वो करेक्टर है सॉरी, उसके फेस पे आप देखिए रेजोल्यूशन कम हो गई है, थोड़ा सा कंप्रेशन नज़र आना शुरू हो गया, बट वो शेक ख़त्म हो गया, शेक हैज़ टोटली गॉन। इसने टोटल कैमरा की मूवमेंट को uh, पकड़ के रखा है और स्मूथली आपका वो चला है। एक और इसमें चीज़ थी, अगर मैं यहाँ पर ये आ, हमारा जो इफेक्ट आ जाता है ये, इसमें मैं Smooth Motion की ना जगह अगर मैं No Motion करूँ तो ये इफेक्ट आपका तब यूज़ करना चाहिए जब आपका कैमरा एक पर्टिकुलर पोजीशन पे है, मूव नहीं कर रहा है और हम ट्राइपॉड का जो स्टेबल शॉट है वो हम सिमुलेट करना चाहते हैं, तो you can use this sub space warp, sorry no no motion उसमें यूज़ कर सकते हो, तो एक आपका स्टैटिक शॉट आएगा। अब इस शॉट के अंदर जैसे एक ट्रैक यूज़ हुआ हुआ था और अगर मैं No Motion इस पर यूज़ करता हूँ तो आप देखिए कैसा इफेक्ट आता है। ये मेरा मूव ही नहीं कर रहा है, इसने वहीं पे उसको पकड़ के रखा है जो मैं जूम इन सॉरी जूम नहीं ट्रैक इन कर रहा था, उसका इफेक्ट ही ख़त्म हो गया। अगर मैं इसको Smooth Motion करता हूँ तो ये आप देखिए Smooth Motion पे कैसा आएगा, इट्स अगेन अगेन स्टेबलाइजिंग, देखा आपने। तो <laughs> ये छोटी छोटी चीज़ें हैं।
जब भी इस क्लिप को आप मॉडिफाई करेंगे या इस पर आप साइड पे डिज़ोल्व लगाते हैं या कुछ करते हैं तो आपको दोबारा से एनालाइज करना पड़ेगा इसको। आप ये देखिए कि यहाँ पर ये मैंने इसका, इसकी क्लिप की लेंथ मैंने छोटी की तो यहाँ पे ये एनालाइज हमारा एनेबल हो गया। तो इसके लिए अब मुझे दोबारा इसको एनालाइज करना पड़ेगा। सो फ्रेंड्स, आपने देखा प्रीमियर के बीच में ये कितना हमारा यूज़फुल टूल है Warp Stabilizer. इसको यूज़ करके हम अपनी shaky footage को एक पर्टिकुलर लेवल तक हम उसको शेक रिड्यूस कर सकते हैं। बट इसको बड़ा जुडिशियसली आप यूज़ कीजिएगा, बहुत ज़्यादा शेकी शॉट्स हैं वहाँ पे मत यूज़ कीजिएगा, क्योंकि उससे हमारा थोड़ा सा जो रेजोल्यूशन है उसमें हमारे को लॉस हो जाएगा। तो आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।